Mostly Jitu में आपका स्वागत है। पौराणिक कथाओं में आपने यह पढ़ा होगा कि संसार के कल्याण के लिए कई बार हमारे देवताओं ने स्त्री रूप धारण किया था। लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि इन देवताओं में हमारे प्रथम पूजनीय श्री गणेश का नाम भी है? जी हाँ, गणेश जी ने अपनी माता पार्वती की रक्षा हेतु स्त्री रूप धारण किया था। आइए जानते हैं श्री गणेश से जुड़ी इस रोचक कथा के बारे में। एक कथा के अनुसार एक बार माता पार्वती ने शिव जी की दोनों आंखें अपने हाथ से बंद कर दी थी, जिसके कारण चारों ओर केवल अंधकार ही अंधकार छा गया था। तब महादेव ने अपनी तीसरी आंख खोल दी थी, जिसका ताप पार्वती जी से सहन नहीं हुआ था और उनके पसीने छूटने लगे थे। उसी पसीने से एक बालक का जन्म हुआ, जिसका नाम अंधक पड़ा, क्योंकि उसकी उत्पत्ति अंधकार में हुई थी। बाद में भोलेनाथ ने हिरण्याक्ष नाम के असुर को अपने पुत्र अंधक को वरदान में दे दिया, जिसके बाद उसका पालन असुरों के बीच ही हुआ। अंधक बहुत ही शक्तिशाली था। उसे ब्रह्मा जी से वरदान प्राप्त था कि उसका अंत तभी होगा जब वह अपनी ही माता पर कुदृष्टि डालेगा। क्योंकि अंधक अपने बचपन से जुड़ी सभी बातें भूल चुका था, इसलिए उसे लगता था कि उसकी कोई माता नहीं है। उसकी बस एक ही इच्छा रह गई थी कि उसे संसार की सबसे सुंदर स्त्री से विवाह करना है। जब उसे देवी पार्वती की सुंदरता के बारे में पता चला तो वह फौरन उनके पास विवाह का प्रस्ताव लेकर पहुंच गया। उसकी यह बात सुनकर माता को अत्यंत क्रोध आ गया और उन्होंने उसका प्रस्ताव ठुकरा दिया। किंतु वह बलपूर्वक माता को उठाकर ले जाने लगा। तब माता ने शिवजी का आह्वान किया, जिसके पश्चात महादेव प्रकट हुए और अंधक के साथ भोलेनाथ का युद्ध होने लगा। कहते हैं, जब जब शिव जी अंधक पर अपने त्रिशूल से वार करते, उसके रक्त की बूंदें धरती पर गिर जाती और उन एक एक बूंदों में से कई राक्षसी अंधका उत्पन्न हो जाती। महादेव और माता पार्वती समझ गए कि अगर अंधक का वध करना है तो पहले उसके रक्त की बूंदों को धरती पर गिरने से रोकना होगा। माता पार्वती यह बात भली भांति जानती थी कि हर दैवीय शक्ति के दो तत्व होते हैं, एक पुरुष तत्व जो उसे मानसिक रूप से सक्षम बनाता है और दूसरा स्त्री तत्व जो उसे शक्ति प्रदान करता है। इसलिए माता ने सभी देवियों को सहायता हेतु बुलाया। कहा जाता है कि सभी दैवीय शक्तियों के कारण अंधका की उत्पत्ति कम तो हो गई, किंतु उसका अंत अब भी नहीं पा रहा था। तब श्री गणेश अपने स्त्री रूप विनायकी में प्रकट हुए और उन्होंने अंधक का सारा रक्त पी लिया। इस प्रकार श्री गणेश ने अंधक और उसके रक्त से उत्पन्न होने वाली राक्षसी अंधका का वध करके अपनी माता के मान और सम्मान की रक्षा की।
माता पार्वती के समान ही है विनायकी का रूप। माना जाता है कि गणेश जी के विनायकी रूप को सबसे पहले सोलहवीं सदी में पहचाना गया था। अपने इस स्वरूप में गणेश जी बिल्कुल अपनी माता पार्वती की तरह दिखते हैं, फर्क है तो बस सिर का। भगवान के इस स्वरूप में भी उनका मस्तक गज का है। गणेश जी के स्त्री रूप के हैं अन्य कई नाम। भगवान गणेश के स्त्री रूप को केवल विनायकी के रूप में नहीं जाना जाता, बल्कि इनके अन्य कई और नाम हैं, जैसे गणेशानी, गजनीनी, गणेश्वरी, गजमुखी आदि। तिब्बत में इनकी पूजा गणेशानी के रूप में की जाती है।
ऐसे ही नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।